Good afternoon all of you. कैसे हैं आप सभी? मैं माधुरी वेलकम करती हूं आपका MD Law Classes में। देखिए, आज जो मैं आपको बताने वाली हूँ contract act का डेफिनेशन क्लोज, interpretation क्लोज जो section 2 में पढ़ते हैं, उसमें जितनी भी डेफिनेशंस दी है वो सारी डेफिनेशन मैं आपको एज अ कंसेप्ट और जो बेरक में दी गई है वो सारी क्लियर करूंगी। इससे पहले मैंने आपको contract act के जितने भी चैप्टर्स हैं, उसके कितने चैप्टर्स, कितने सेक्शन, इसकी कमेंसमेंट डेट, इसकी साइन की डेट, इसका एक्ट नंबर और सारे चैप्टर्स, ये मैंने आपको पहली वीडियो में करवा दी। अगर वो वीडियो आपने अभी तक नहीं देखी तो इसका पिन कमेंट किया होगा लिंक में, देख लीजिएगा। अब आइए स्टार्ट करते हैं section 2 interpretation क्लोज। देखो, चाहे interpretation क्लोज दिया हो, चाहे डेफिनेशन क्लोज दिया हो, चाहे निर्वचन खंड, चाहे परिभाषाएं, बात एक ही है। इसमें कोई ऐसा बड़ा इशू नहीं है कि मैडम इसको interpretation क्लोज क्यों बोलते हैं, इसको डेफिनेशन क्लोज क्यों नहीं बोला। देखो, कहना क्या चाहता है, पूरे एक्ट में जो इंपॉर्टेंट वर्ड्स है उसी को ही तो डिफाइन कर रहे हैं, तो चाहे interpretation क्लोज बोलो चाहे डेफिनेशन क्लोज बोलो, कोई दिक्कत नहीं। तो Indian Contract Act कब का है? 1872 का है। इसका एक्ट नंबर क्या है? एक्ट नंबर 9 ऑफ 1872। एक्ट नंबर हर एक मेजर एक्ट का आप लोगों को याद रखना है। एक्ट नंबर क्या है? 9। अब मैडम contract act का एक्ट नंबर भूल जाए तो, तो इसका ईयर याद रखो 1872, 1872। तो 18, 8 और 1 क्या होता है? 9। तो contract act का एक्ट नंबर क्या हो जाएगा? 9 ऑफ 1872। अब section 2 हम पढ़ रहे हैं, interpretation क्लोज, निर्वचन खंड। इसमें ए से लेके जे तक डेफिनेशंस दे रखी है। मैं आपको बेरेक्ट भी बताऊंगी, मैं आपको इसका कंसेप्ट भी बताऊंगी कि इस डेफिनेशन को आप याद कैसे रख सकते हो, और इसके की पॉइंट्स भी बताऊंगी हर एक डेफिनेशन में। आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले डेफिनेशन है हमारी प्रस्थापना। प्रस्थापना, proposal. अब एक बात बताओ कि जब contract कर रहे हो, contract करने के लिए मिनिमम कितनी पार्टीज चाहिए? दो पार्टीज चाहिए। एक पार्टी तो खुद में contract करने से रही, मिनिमम आपको दो पार्टी चाहिए, मैक्सिमम कितनी भी हो सकती है। अब बात क्या कर रहा है? proposal. proposal मतलब कि आप किसी पर्सन को, सामने वाले पर्सन को कुछ ऑफर कर रहे हो, कुछ proposal कर रहे हो किसी बात को करने के लिए या किसी बात को नहीं करने के लिए। proposal पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है। तो जब एक पर्सन अपनी किसी इच्छा को सामने वाले पर्सन को संज्ञापित करता है, एक वर्ड दिया गया है संज्ञापित करना, मतलब अपनी इच्छा को पेश करता है सामने वाले पर्सन के लिए, चाहे तो उससे अनुमति प्राप्त करने के लिए या किसी काम से प्रविरत रहने के लिए। प्रविरत का मतलब होता है उससे रोकने के लिए या उस काम को न करने के लिए। तो जब इस किसी बात को लेकर अपनी इच्छा किसी दूसरे पर्सन को संज्ञापित करता है तो इसका मतलब है वो proposal करता है।
ठीक है, सिंपल सी बात, एक पर्सन अपनी इच्छा को संज्ञापित करता है दूसरे पर्सन को ताकि उससे अपनी अनुमति ले सके या उस काम को नहीं करने के लिए कहे, तो ये क्या करता है, proposal करता है। आइए बेरक्ट में देखते हैं। बेरक्ट कहता है कि जबकि एक व्यक्ति किसी बात को करने से या करने से प्रविरत, प्रविरत मतलब किसी काम को करने से रोकने के लिए अपनी रजामंदी किसी अन्य को इस दृष्टि से संज्ञापित करता है, मतलब पेश करता है कि ऐसा कार्य या प्रवृत्ति के प्रति उस अन्य की अनुमति प्राप्त करे, तो ये क्या कहा जाता है, ये proposal कहा जाता है। तो टू ए proposal जब अपनी इच्छा किसी अन्य को संज्ञापित करता है, चाहे तो उसकी अनुमति प्राप्त करे चाहे प्रवृत्ति के लिए, तो क्या कहा जाता है, वो proposal करता है। अब बात आती है कि मैडम इसमें की पॉइंट्स क्या है। देखो तीन बातें आपको याद रखनी है, अंडरलाइन करेंगे। सबसे पहली, किसी बात को करने या करने की प्रवृत्ति। क्या? किसी बात को करने, किसी बात को करने या करने से प्रवृत्ति, करने से प्रवृत्ति। ठीक है, पहला की पॉइंट किसी बात को करने या करने से प्रवृत्ति। दूसरा पॉइंट अपनी रजामंदी। दूसरा पॉइंट याद रखेंगे इसमें, अपनी रजामंदी। क्या कर रहा है, अपनी रजामंदी। थर्ड पॉइंट, इस दृष्टि से संज्ञापित करता है, अपनी रजामंदी। थर्ड पॉइंट, इस दृष्टि से संज्ञापित करता है, संज्ञापित करता है। और फोर्थ पॉइंट, अनुमति प्राप्त करने के लिए, अनुमति प्राप्त करने के लिए, अनुमति प्राप्त करने के लिए। तो ये चार की पॉइंट से आप proposal की डेफिनेशन लिख सकते हैं। कैसे जोड़ोगे? देखो बार बार जब आप रिवीजन करोगे और ये की पॉइंट्स आपको याद रहेंगे तो एग्जाम में इजीली इस डेफिनेशन को लिख सकते हो कि जबकि कोई पर्सन किसी बात को करने से या करने से प्रवृत्त रहने के लिए अपनी रजामंदी इस दृष्टि से संज्ञापित करता है कि किसी व्यक्ति की अनुमति प्राप्त कर सके, तो वो क्या करता है, proposal करता है। कुछ नहीं लिखने से अच्छा है की पॉइंट याद करके कुछ तो लिखो। मैं आपको जो इंपॉर्टेंट की पॉइंट्स बताती हूँ ये बहुत हेल्प करते हैं एग्जाम में। डेफिनेशन जब आप एज इट इज बेरक्ट की रटके जाते हो ना, कुछ ना कुछ भूल जाते हो, या उस टाइम ऐसे होता है कि कोई स्टार्टिंग का पॉइंट बताते फिर लिख ले। ऐसी नौबत ही क्यों आने दे जब की पॉइंट हमें पूरी डेफिनेशन में सिर्फ चार पॉइंट हमें याद रख के पूरी डेफिनेशन का 80% हम लिख सकते हैं, देन वाई क्यों नहीं करते हम? किसी के भरोसे लाइफ टाइम नहीं बैठा जा सकता, कुछ करके आप बहुत कुछ कर सकते हो। तो टू ए proposal. अब देखो एक पर्सन ने proposal किया, अब सामने वाली पार्टी सिंपल सी बात है या तो उसको एक्सेप्ट करेगी या उसको डिनाई करेगी। तो टू डी कहता है हमें प्रतिग्रहण, एक्सेप्टेंस।
एक्सेप्टेंस, टू डी प्रतिग्रहण एक्सेप्टेंस। अब देखो टू बी में क्या कहता है कि जबकि वह व्यक्ति जिससे प्रस्थापना की गई है, जिससे प्रस्थापना की जाती है, उसके प्रति अपनी अनुमति संज्ञापित करता है, तब वह प्रस्थापना प्रतिगृहीत हुई कही जाती है। कि जिस पर्सन ने proposal किया सामने वाले पर्सन को, उससे अगर वो अपनी अनुमति एक्सेप्ट कर लेता है, संज्ञापित कर देता है, तो प्रस्थापना प्रतिगृहीत हुई कही जाती है। जैसे एक्स पर्सन ने proposal किया, किसको किया? वाई पर्सन को किया, वाई पर्सन ने उस proposal को एक्सेप्ट कर लिया तो वो क्या हो जाएगा? प्रतिग्रहण हो जाएगा। अब याद रखो बी पॉइंट में दो डेफिनेशन दे रखी है, एक प्रतिग्रहण की और दूसरी वचन की। नहीं ध्यान करते स्टूडेंट कि इसमें कितनी डेफिनेशन दे रखी है, एक्सेप्टेंस की भी दे रखी है और promise की भी दे रखी है। तो इन्होंने कहा कि जब प्रस्थापना प्रतिग्रहित हो जाती है तब वो क्या बन जाती है? वचन बन जाती है। वचन की डेफिनेशन, जब proposal एक्सेप्ट हो जाता है तो वो क्या बन जाता है? promise बन जाता है। तो सबसे पहले हमने proposal किया, बी में उसने एक्सेप्ट किया और फिर बी में वो क्या बन गया? वचन बन गया। इसकी की पॉइंट लिखो, जिससे प्रस्थापना की जाती है और नंबर बी उससे अपनी अनुमति संज्ञापित करता है, उसके प्रति अपनी अनुमति संज्ञापित करता है और जब प्रस्थापना प्रतिगृहीत हो जाती है तो वो वचन बन जाती है। देन बात करते हैं टू सी। टू सी में वचनदाता और वचन ग्रहीता। अब देखो दो पर्सन, एक proposal करता है, दूसरा एक्सेप्ट करता है, तो यहाँ पर जब proposal एक्सेप्ट हो जाता है तो वो बन जाता है वचन। तो यहाँ पर वचनदाता और वचन ग्रहीता कौन? वचनदाता वो होता है जो प्रस्थापना करता है, जो प्रस्थापना करता है वो कौन होता है? वचनदाता होता है। देखिए टू सी, प्रस्थापना करने वाला व्यक्ति वचनदाता कहलाता है, जो प्रस्थापना करता है वो कौन होता है? वचनदाता होता है। और वचन ग्रहीता जो प्रस्थापना को स्वीकार करता है, जो प्रस्थापना को स्वीकार करता है, स्वीकार करता है वो कौन होता है? वचन ग्रहीता होता है। देखो बार बार ये वर्ड आते हैं, वचनदाता, वचन ग्रहीता, दाता, अदाता, दाता ग्रहीता। तो पता है क्या याद रखना है आपको, ये जो पीछे वाला वर्ड है ना, ग्रहीता मतलब ग्रहण करना, जो ग्रहण करेगा वो कौन होगा? दूसरी वाली पार्टी होगा। जैसे वचनदाता और वचन ग्रहीता, जिसने वचन को एक्सेप्ट किया वो कौन हो जाएगा? हमारा प्रोमिजी हो जाएगा। और वचनदाता जो प्रोमिजर, proposal करने वाला वचनदाता, और proposal एक्सेप्ट करने वाला वचन ग्रहीता। तो टू ए proposal किया, टू बी एक्सेप्टेंस दी, देन वो promise बन गया। इसमें promise ने कितनी पार्टी होगी? दो, वचनदाता और वचन ग्रहीता। देन आता है हमारा two D, very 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 important, प्रतिफल। बहुत बार सुनते हैं जब तक contract में प्रतिफल नहीं होगा, consideration नहीं होगा, वो contract पूरा नहीं माना जाएगा। और जहां पर consideration होता ही नहीं है तो वो क्या बन जाता है? गिफ्ट बन जाता है, दान बन जाता है। प्रतिफल की डेफिनेशन बहुत बार प्री के एग्जाम में डायरेक्ट पूछी जाती है, प्रतिफल किसमें है, और दो नंबर में प्रतिफल की परिभाषा भी पूछी जाती है। आइए पढ़ते हैं टू डी प्रतिफल। देखो, जबकि वचनदाता, वचनदाता कौन? जिसने proposal किया, वचनदाता की वांछा पर, मतलब उसकी इच्छा पर, वचन ग्रहीता या कोई अन्य व्यक्ति कुछ कर चुका है। क्या का प्रतिफल में? कि वचनदाता की इच्छा पर, वचनदाता की इच्छा पर वचन ग्रहीता, वचन ग्रहीता, वचनदाता की इच्छा पर वचन ग्रहीता कुछ कर चुका है, कुछ कर चुका है, ठीक है, या नंबर टू करने से विरत रहा है, या करने से विरत रहा है, मतलब उसने काम नहीं किया। दो ही बात हो सकती है, अगर मैं आपको कुछ proposal देती हूँ तो दो ही कंडीशन हो सकती है, या तो आप उसको एक्सेप्ट करोगे या उसको डिनाई करोगे। अब ऐसा नहीं हो सकता ना कि हाफ एक्सेप्ट करो हाफ डिनाई करो, ये चीज नहीं होती। तो दो ही कंडीशन रेज होती है, या तो उसको एक्सेप्ट करो या रेज करो। तो जिसने proposal किया उसकी इच्छा पर जो वचन ग्रहीता है कुछ कर चुका है या करने से विरत रहा है, या करने से विरत रहा है, या करने से प्रविरत रहता है कि कुछ नहीं करता, या करने से प्रविरत रहने का वचन देता है, या करने से प्रविरत रहने का, प्रविरत रहने का वचन करता है, वचन देता है। अब देखो वचन देता है तब ऐसा कार्य, प्रवृत्ति या वचन उस, या वह कार्य, प्रवृत्ति या वचन उस वचन के लिए प्रतिफल होगा। तब वह कार्य, तो देखो तीन पॉइंट इन्होंने निकाले, तब वह कार्य, प्रवृत्ति या वचन, या वचन, उस वचन के लिए क्या माना जाएगा? प्रतिफल माना जाएगा। कैसे इस डेफिनेशन को याद रखेंगे एग्जाम के लिए? इसमें बहुत बार या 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 करके जोड़ा हुआ है, तो आप एक बार उसको इग्नोर करो, पहले इस डेफिनेशन का कंसेप्ट समझो कि ये क्या कहना चाहता है। देखो, प्रतिफल, consideration, जब proposal ने कुछ कहा और जो एक्सेप्टर था उसने एक्सेप्ट किया या उसने एक्सेप्ट नहीं किया, ठीक है, या प्रविरत रहने का वचन देता है, तब वो कार्य, प्रवृत्ति या वचन क्या माना जाता है? प्रतिफल माना जाता है। जैसे प्रतिफल का मतलब होता है कि मैंने आपको proposal दिया, मींस कि मैंने आपको proposal दिया, MD Law Classes को ज्वाइन कीजिए, आपने क्या किया, उस contract के ड्यूरिंग मुझे फीस जमा करवाई या रजिस्ट्रेशन करवाया। यहाँ पर जैसे ही आपने रजिस्ट्रेशन करवाया तो मींस मेरे और आपके बीच में एक contract रेज हुआ और आपने जो रजिस्ट्रेशन करवाया वो क्या हो जाएगा, एक प्रतिफल माना जाएगा। दो पार्टीज के बीच में किसी बात को करने के लिए, मतलब उस, उस पर्सन को विश्वास दिलाने के लिए कुछ धन दिया जाता है, कुछ रकम दी जाती है, तो वो कहलाता है प्रतिफल। तो कुछ वचनदाता की वांछा पर वचन ग्रहीता कुछ कर चुका है या करने से विरत रहा है या करने से प्रविरत रहा है, तब प्रविरत रहने का वचन देता है, तब ऐसा कार्य, प्रवृत्ति और वचन क्या कहलाता है, उस प्रपो-, उस promise के लिए प्रतिफल कहलाता है। तो सबसे पहले टू ए proposal दिया, टू बी उसको एक्सेप्ट दिया, देन वो promise बन गया। promise में दो पार्टी होती है, प्रोमिजर और प्रोमिजी। जब प्रोमिजी ने उस बात को एक्सेप्ट किया, उस बात को मान लिया और उसके बदले में कुछ प्रतिफल दिया, तो टू डी में क्या माना जाएगा, प्रतिफल माना जाएगा। अब आते हैं टू ई करार। टू ई करार, देखो जब proposal देते हैं, proposal एक्सेप्ट होता है, तो फिलहाल वो agreement माना जाता है, फिलहाल वो करार माना जाता है। और जब करार law के द्वारा एनफोर्सेबल हो जाता है, law के द्वारा प्रवर्तित हो जाता है, तो वो क्या माना जाता है, फिर वो contract बनता है। स्टार्टिंग में दोनों पार्टीज के बीच में agreement होता है, ठीक है। अब टू ई, टू ई देखो करार की डेफिनेशन पढ़ रहे हैं। हर एक वचन या वचनों का संवर्ग जो एक दूसरे के लिए प्रतिफल है। क्या कहा, हर एक वचन, जितने भी आपने promise किए, या वचनों का संवर्ग, या वचनों का संवर्ग, जो हर एक वचन या वचनों का समवर्ग, एक सेकेंड, हर एक वचन या वचनों का समवर्ग जो एक दूसरे के लिए प्रतिफल है, जो एक दूसरे के लिए प्रतिफल है, तो वो क्या माना जाएगा? करार माना जाएगा। चाहे एक promise किया है या प्रोमिसेस का पूरा ग्रुप है, तो वो एक दूसरे के लिए अगर consideration है तो वो क्या माने जाएँगे? agreement माने जाएँगे, करार माने जाएँगे। तो टू ए proposal किया, टू बी में एक्सेप्टेंस, देन वो promise बना, promise में दो पार्टी होती है, प्रॉमिसर प्रोमिजी। प्रोमिजी ने जैसे ही consideration दिया वो क्या बन गया? agreement बन गया। यही contract कहता है और यही हमारी डेफिनेशन की एक स्टोरी बन रही है। जैसे ही consideration दिया वो क्या बना? agreement बन गया। उसके बाद आती है व्यतिकारी वचन, रेसिप्रोकल promise. देखो रेसिप्रोकल promise में स्टूडेंट कंफ्यूज होते हैं कि मैडम इसका मतलब क्या है। देखो ये व्यतिकारी वचन सिंपल आपको यही याद रखना है और इस डेफिनेशन से ही क्लियर हो जाता है। व्यतिकारी वचन होता है वे वचन जो एक दूसरे के लिए प्रतिफल है या प्रतिफल का भाग है। वे वचन जो एक दूसरे के लिए, जो एक दूसरे के लिए या तो प्रतिफल है, या तो प्रतिफल है या प्रतिफल का भाग है, या प्रतिफल का भाग है, तो वो क्या माना जाएगा? व्यतिकारी वचन माना जाएगा। जैसे ही एक वचन किया या वचन के लिए चाहे कंप्लीट consideration दे दिया या consideration का एक पार्ट दे दिया, तो वो क्या माना जाएगा? रेसिप्रोकल promise माना जाएगा, व्यतिकारी वचन माना जाएगा। To A proposal, B acceptance, then वो वचन बना, वचन में दो पार्टी, वचनदाता वचन ग्रहीता। टू डी जैसे ही प्र-, प्रतिफल दिया तो ई में बन गया वो करार, चाहे प्रतिफल का एक भाग दिया या पूरा प्रतिफल दिया तो वैसे ही वो बन गया व्यतिकारी वचन। फिर टू जी, टू जी में आता है हमारा शून्य करार। देखो जब मैंने आपको contract की जो, अ, चैप्टर्स बताए थे और इसका और एक्स्ट्रा चीजें बताई थी, उसमें मैंने आपको बताया था टाइप ऑफ contract क्या होता है, टाइप ऑफ agreement क्या होता है, वहाँ पर मैंने आपको चीजें बताई थी। जो मैंने आपको बताया था agreement दो प्रकार के होते हैं, contract तीन प्रकार के होते हैं। वैसे ही जो agreement है वो दो प्रकार के होते हैं, एक होता है शून्य करार, तो शून्य करार टू जी, आइए टू जी पढ़ते हैं। देखो टू जी में बोलता है कि वह करार जो law के द्वारा एनफोर्सेबल नहीं है, वॉइड contract माने जाएँगे। जो करार, जो agreement, जो agreement law के द्वारा, विधि के द्वारा प्रवर्तनीय नहीं है, प्रवर्तनीय नहीं है, वो क्या हो जाएंगे? शून्य करार, void agreement। जैसे कि एग्जांपल 2023 में मैं किसी पर्सन के साथ प्लास्टिक की पॉलिथीन्स का एक agreement करती हूँ। अब प्लास्टिक की पॉलिथीन्स तो ऑलरेडी बैन है, तो अब क्या इस agreement को मैं law के द्वारा एनफोर्सेबल करवा सकती हूँ? नहीं करवा सकती। क्यों? क्योंकि जो agreement मैं कर रही हूँ वो ऑलरेडी बैन है, वो करना इलीगल है। तो जिस agreement को law के द्वारा आप एनफोर्सेबल नहीं करवा सकते वो क्या माने जाएंगे? void agreement, शून्य करार माने जाएंगे। जो करार विधि के द्वारा प्रवर्तनीय नहीं है वो क्या हो जाएंगे? शून्य करार हो जाएंगे। Then H, important direct pre का क्वेश्चन, टू एच में किसकी डेफिनेशन है? टू एच में संविदा, contract की डेफिनेशन है। अब देखो संविदा क्या होती है? डायरेक्ट पार्टीज के बीच में contract नहीं होता, पहले proposal होता है, देन एक्सेप्टेंस होता है, जैसे ही consideration देंगे देन वो क्या बनेगा? हमारा contract बनेगा। तो संविदा क्या होते हैं? जो करार, जो करार विधि के द्वारा, विधि के द्वारा प्रवर्तनीय होते हैं, प्रवर्तनीय होते हैं, वो क्या हो जाएंगे? संविदा कहलाएंगे। जैसे कि मैंने किसी बुक को लेकर, बुक पब्लिशिंग को लेकर मैंने किसी पब्लिशर से बात की, अब मैंने उसको proposal दिया कि इतनी बुक्स मेरे को पब्लिश करवानी है, इतने पैसे मैं दूंगी। अब ये agreement जैसे ही law के द्वारा एनफोर्सेबल हो जाएगा वैसे ही ये agreement क्या बन जाएगा? contract बन जाएगा। तो टू एच में वह करार जो law के द्वारा प्रवर्तनीय हो वो क्या बन जाएंगे? संविदा बन जाएंगे। देखो जब आप एक एक वर्ड के अंदर घुसते हो ना कि मैडम ये क्यों, ऐसा क्यों नहीं, देन जुडिशरी क्लियर नहीं होती। मैं मानती हूँ law में ऐसे बहुत सारे वर्ड है जिनका कंसेप्ट पता होना चाहिए। जैसे उस डेफिनेशन में मैंने वॉइडेबल का मतलब बताया है, वॉइड का मतलब बताया है, agreement का मतलब बताया है, contract का मतलब बताया, लेकिन जब आप एक्स्ट्रा उसमें किंतु परंतु करते हैं तब आप उसमें खो जाते हैं। मेरा कहने का एक यही मतलब है कि टू द पॉइंट आप समझो कि बेरेट क्या कहना चाहता है। अब इन डेफिनेशन में कोई कंफ्यूजन है? शून्य करार कौन से जिनको law के द्वारा एनफोर्सेबल नहीं करवा सकते, contract कौन से जिनको law के द्वारा एनफोर्सेबल करवा सकते हो। law के द्वारा एनफोर्सेबल मतलब दो पार्टीज ने agreement किया और वो कोर्ट गए, मतलब कोर्ट में उसमें जितने भी law के तरीके से, विधि के तरीके से जितने भी साइन सिग्नेचर होने थे वो हो गए, मतलब वो रजिस्टर्ड हो गया आपका contract, तो वो law के द्वारा एनफोर्सेबल हो गया। अब प्लास्टिक की पॉलिथीन्स का आप agreement लेकर जाते हो उस पर तो साइन होंगे ही नहीं, क्योंकि वो काम ही इलीगल है, वो चीज बैन हो चुकी है, तो वो law के द्वारा एनफोर्सेबल नहीं हो सकती। तो वो जो agreement था वो क्या माना जाएगा? void agreement माना जाएगा। और संविदा जो law के द्वारा एनफोर्सेबल हो सकती है, जो agreement law के द्वारा एनफोर्सेबल हो जाएंगे वो किसका रूप ले लेंगे? contract का रूप ले लेंगे। तो एक चीज अपने पढ़ते हैं कि जितने भी एग्रीमेंट्स होते हैं वो सारे agreement contract नहीं बनते। स्टार्टिंग में जितने भी एग्रीमेंट्स पार्टीज करती है वो सारे contract नहीं बनते, लेकिन जब सारे contract हो जाते हैं तो वो क्या होते हैं, agreement होते हैं। तो सारे agreement contract नहीं होते, लेकिन सारे contract एग्रीमेंट्स होते हैं। देन टू आई शून्य करणीय संविदा। देखो शून्य करणीय संविदा क्या होती है, इसमें एक पार्टी के विकल्प पर तो वो वॉइड होते हैं। कैसे, देखो पढ़ते हैं टू आई, वह करार जो उसके पक्षकारों में से एक या अधिक के विकल्प पर तो विधि द्वारा प्रवर्तनीय हो जाते हैं, किंतु अन्य पक्षकार या पक्षकारों के विकल्प पर नहीं, तो वो क्या हो जाते हैं, वॉइडेबल contract. जैसे आपको एग्जांपल देती हूँ, पहले क्या होता था, बाल विवाह होते थे, चाइल्ड मैरिज होती थी, ठीक है, चाइल्ड मैरिज करवा, करवा देते थे। जब वो बड़े हो जाते थे, मीन्स लड़की 18 साल की और लड़का 21 साल का, तो यहाँ पर बचपन में जो उनकी शादी करवा दी, अब उन दोनों पार्टीज पर डिपेंड करता है कि चाहे तो वो दोनों पार्टी उसको वैलिड करार कर दे कि हाँ हम बचपन से साथ रहते आ रहे हैं और हम इस शादी को एक्सेप्ट करते हैं, तो जैसे ही उन्होंने उस प-, उस contract को आगे वैलिड करार कर दिया तो वो वैलिड माना जाएगा। और जैसे उन पार्टी ने उसको वॉइड कर दिया कि हमारी मर्जी से शादी नहीं हुई थी, जबरदस्ती करवाई गई थी, हम इस शादी में आगे नहीं रहना चाहते, तो वॉइडेबल में पार्टीज के पास ऑप्शन होता है कि चाहे तो आगे उसको कंटिन्यू करे, चाहे तो उसको वॉइड डिक्लेयर कर दे। वो होती है शून्यकरणीय संविदा। देन शून्य संविदा, वॉइड contract क्या होते हैं, जो संविदा law के द्वारा विधित प्रवर्तनीय नहीं रह जाती तब वह शून्य हो जाती है, और जब वह प्रवर्तनीय नहीं रह जाती, मतलब कि वॉइड contract में पता है क्या होता है, ये जो वॉइड contract होते हैं स्टार्टिंग में तो वैलिड होते हैं, जैसे स्टार्टिंग में तो ये वैलिड होते हैं, जैसे कि स्टार्ट जब, अ, जो प्लास्टिक की पॉलिथीन्स थी वो स्टार्टिंग में इलीगल नहीं थी, बैन नहीं थी, उस टाइम पे जो contract किया वो वैलिड contract था। जैसे ही प्लास्टिक की पॉलिथीन्स बैन कर दी गई तब से वो contract क्या माना जाएगा, वॉइड contract. मतलब स्टार्टिंग से तो वैलिड, लेकिन कुछ circumstances, परिस्थितियां ऐसी आई जिसकी वजह से उसको शून्य करार कर दिया, तो वो क्या माना जाएगा, शून्य संविदा मानी जाएगी। तो टू ए proposal, proposal को एक्सेप्ट किया, देन वो promise बना। promise में एक पार्टी प्रोमिजर होती है, एक पार्टी प्रोमिजी होती है। देन टू डी, जैसे ही प्रोमिजी ने प्रतिफल दिया वो करार बन गया, चाहे प्रतिफल का पार्ट दिया या पूरा प्रतिफल दिया वो व्यतिकारी वचन बना। जी में अगर उन्होंने आ, एक, मैं एक स्टोरी बता रही हूँ कि अगर उन्होंने प्रतिफल नहीं दिया तो वो शून्य करार माने जाएँगे, लेकिन उन्होंने प्रतिफल दे दिया तो वो संविदा मानी जाएगी। संविदा दो प्रकार की होती है, पहले शून्य गण्य संविदा, देन शून्य संविदा। तो टू ए से लेके टू जे तक ये डेफिनेशन क्लोज का एक कंसेप्ट है और मैंने आपको बेर एक्ट की लैंग्वेज भी बताई। इससे पहले जो contract के चैप्टर्स और एक्स्ट्रा चीजें मैंने बता रखी है उस वीडियो को भी देख लीजिएगा, देन आपका चैप्टर सेक्शन वन और सेक्शन टू क्लियर हो जाएगा। अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और आप हमारी ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों क्लासेस भी ज्वाइन कर सकते हैं, MD law classes. Contact number आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Thank you so much.